नमस्कार। आज हम Kevin Gilbert की कविता Mister Man को हिंदी में पढ़ेंगे। Mister Man एक्चुअली होना चाहिए मास्टर मैन, लेकिन क्योंकि सीधे सीधे जो कवि है या इस कविता में जो व्यक्ति है, जो नरेटर है, जो स्पीकर है, वो मास्टर को संबोधित नहीं कर सकता, मालिक को संबोधित नहीं कर सकता, क्योंकि जो मालिक है वो एक गोरा आदमी है। आपको मालूम है कि गोरे लोगों ने, यूरोपियंस ने सभी जगहों पर जाकर अपनी कॉलोनियाँ बसाई थी, कब्जा किया था, शासन किया था। तो ऑस्ट्रेलिया में भी गोरे लोगों ने जाकर अपनी कॉलोनी बनाई और उन पर शासन किया। तो इस कविता में जो व्यक्ति बोल रहा है, जो स्पीकर है, वक्ता है, वो एक एबॉर्जन, मतलब ये वहाँ का मूल निवासी है ऑस्ट्रेलिया का, जो कि एक काला आदमी है। हम सभी भारतीय काले ही हैं, चाहे कितने भी गोरे हों, चाहे हम, क्योंकि हमारे यहाँ हिमाचल में, कश्मीर में बहुत गोरे लोग होते हैं, तो वो गोरे लोग भी हमारे हिमाचल के और कश्मीर के गोरे गोरे लोग भी इन अंग्रेज़ों के सामने काले ही कहलाते हैं हम लोग। तो इस कविता में बोलने वाला जो व्यक्ति है वो एक काला आदमी है और वो अपने मालिक को संबोधित कर रहा है। तो देखिए क्या कहता है वो अपने मालिक से। <clears throat> हैव यू लुक्ड, क्या तुमने देखा है, एट योर फेस, अपने चेहरे को, लाइक माइन, मेरे चेहरे की तरह है, दैट इज़ मिरर्ड, जो कि दिखाई देता है। मिरर माने दर्पण होता है, दर्पण में जैसे दिखाई देता है वैसे ही दिखाई देता है मेरा चेहरा इन लैंड, जमीन पर। क्योंकि ये जो जमीन है एबॉर्जिन्स की है, यानी जैसे भारत की जमीन है तो भारतीयों की है, ऐसे ही जो ऑस्ट्रेलिया की ज़मीन है तो ऑस्ट्रेलिया के उन लोगों की है जो वहाँ के मूल निवासी थे। तो वो जो ज़मीन है उसमें आ, हम लोगों का चेहरा दिखाई देता है क्योंकि उसमें हमारा खून पसीना मिला हुआ है, सदियों से हम लोग रह रहे हैं उस ज़मीन पर। तो वो कहता है कि क्या तुमने देखा है अपने चेहरे को मेरे चेहरे की तरह, दैट इज़ मिरर्ड, जो कि दिखाई देता है, जो कि प्रतिबिंबित होता है, जो कि रिफ्लेक्ट होता है, my face that is reflected in land, यानी ज़मीन पर। अब ज़मीन पर चेहरा ऐसे तो नहीं दिखाई देता, आप देखिए ज़मीन पर आपकी परछाई तो ज़रूर दिखाई देगी अगर सूरज की रोशनी पड़ रही है, लेकिन चेहरा दिखाई नहीं देता। चेहरा क्या है, वहाँ पर छिपा हुआ है किसी न किसी फॉर्म में, हमारे पसीने की फॉर्म में। और हम जब मरते हैं तो उसी ज़मीन में अपनी ही मातृभूमि पर या तो दफन होते हैं या जलाए जाते हैं, हम लोगों के हिंदुओं में जलाए जाते हैं, बाकियों में दफनाए जाते हैं। तो हम लोग, हम लोगों की मतलब हमारे पूर्वज इस मिट्टी में मिले हुए हैं, हमारा खून पसीना इस मिट्टी में मिला हुआ है, तो हम कण कण में हम बसे हुए हैं। तो इस तरीके से हमारा जो चेहरा है वो रिफ्लेक्ट होता है, दिखाई देता है उस ज़मीन पर।
योर्स तुम्हारा चेहरा, योर्स माने your face, reflects दिखाई देता है, ओनली केवल, ऑन पूल्स तालाबों में, यानी पानी में, पानी में तो कोई भी अपना चेहरा देख सकता है, दिखाई देता है। तो तुम्हारा जो चेहरा है वो केवल तालाबों में दिखाई देता है। My image मेरी तस्वीर, my picture, goes deep गहरी जाती है, गहरी समाई हुई है, इन the sand बालू में, रेत में। तो ये जो धरती है हमारी, जहाँ के हम मूल निवासी हैं, वहाँ की धरती में, बालू में, वहाँ के कण कण में हमारी तस्वीर समाई हुई है, हम समाये हुए हैं। The soil मिट्टी, एंड the rocks और चट्टाने, एंड the trees और पेड़। तो देखिए रॉक्स चाहे वो चट्टाने हों चाहे वो पेड़ हों, रॉक्स जो बनती हैं वो मिट्टी उड़ उड़ कर जमती है, जमते जाते हैं और वो पहाड़ बनते जाते हैं, चट्टाने बनती जाती हैं। तो मिट्टी है तो वही ना जिसमें हमारे पूर्वज दफन हुए थे या हमारे पूर्वज जलाए गए थे। तो उन सभी में, उस मिट्टी में, उन चट्टानों में और पेड़ों में, पेड़ कहाँ से न्यूट्रिशन लेते हैं? नीचे मिट्टी से ही तो लेते हैं, धरती से। और उस धरती में हम लोग दफन हैं, उस धरती में हमारा पसीना है, उस धरती में हमारा खून है, जहाँ से इन पेड़ों में न्यूट्रिशन लिया है। तो इन पेड़ों में भी हम रिफ्लेक्ट होते हैं, उन पेड़ों में भी हमारी तस्वीर दिखाई देती है, हमारी छवि दिखाई देती है। The souls आत्माएं, ऑफ my people मेरे लोगों की, my people means my ancestors, my forefathers, मेरे पूर्वजों की। The souls of my people means the souls of my forefathers, my ancestors are here, यहाँ पर हैं। The birds and the clouds and the breeze, चिड़ियाँ, बादल और हवा, हर किसी में। अब ये चिड़ियाँ हैं, चिड़ियाँ क्या खाती हैं? कुछ चिड़ियाँ कीड़े खाती हैं, कुछ चिड़ियाँ दाने खाती हैं। तो वो कहाँ से आए दाने? इसी मिट्टी से आए। वो कीड़े कहाँ से पैदा हुए? इसी मिट्टी से पैदा हुए। और इस मिट्टी में हम दफन हैं, हमारा खून पसीना दफन है। तो ये चिड़ियों में भी हम दिखाई देते हैं। इन चिड़ियों में, इन बादलों में, बादल कहाँ से बनते हैं? यहाँ से उड़कर पानी जाता है, एवेपोरेट होके पानी जाता है, बादल जाता है, धूल जाती है, उन सबसे मिलकर क्लाउड बनता है। यहाँ से उड़कर जो भाप गई, जो धूल मिट्टी गई, उस सबसे मिलकर बादल बना, धुआं गया यहाँ से। तो उस बादल में भी हम दिखाई देते हैं। एंड the breeze, और वो जो शीतल पवन यहाँ पर चलती है, उस हवा में, उस पवन में हम दिखाई देते हैं, हमारी तस्वीरें हैं। The sun Suraj, and the moon और चंद्रमा, एंड द स्टार्स और सितारे।
टॉक टू मी मुझसे बात करो। Are of मी वो मेरे हैं। दे ड्वेल वो रहते हैं। ड्वेल मीन्स रहना। वो रहते हैं इनसाइड मी मेरे अंदर। दे वो, यानी ये सारी चीज़ें, चाहे यहाँ की चिड़िया हो, चाहे यहाँ के बादल हों, चाहे यहाँ की हवा हो, चाहे यहाँ होने वाला सूरज हो, चाहे यहाँ दिखने वाला चंद्रमा हो, चाहे यहाँ दिखने वाले सितारे हों, ये सब दे ड्वेल वो रहते हैं इनसाइड मी मेरे अंदर। दे ईच वो सब, उनमें से हर एक आर अ पार्ट एक अंश है, एक अंग है ऑफ मी मेरा। They live वो रहते हैं इन my heart मेरे दिल में। ऑल थिंग्स सारी चीजें ऑल क्रिएटेड वो ज, जो सारी पैदा की गई, सब बनाई गई बाय गॉड ईश्वर के द्वारा आर वो हैं इन मी मेरे अंदर। दिस होल यूनिवर्स ये पूरा ब्रह्मांड आर ऑफ मी ये मेरे अंदर समाया हुआ है। देखो मेरी ओर। We speak हम बोलते हैं एंड we cry sorry मैं तो भावनाओं में बह गई और मोबाइल को नीचे करना भूल गई। आपको थोड़ा सा एक दो लाइन दिखी नहीं होंगी। We speak हम बोलते हैं एंड we cry और हम रोते हैं। We talk हम बात करते हैं एंड we dance और हम नाचते हैं। एंड we sing और हम गाते हैं। एंड I bring और मैं लाता हूँ दैम उनके लिए गिफ्ट्स उपहार ऑफ my soul मेरी आत्मा का ऑफ my love मेरे प्यार का। गॉड हैज़ बिडन मी ईश्वर ने मुझे आदेश दिया है ब्रिंग लाने का Mister Man मेरे मालिक। ये Mister Man मैंने आज जैसा कि आपको बताया कि ये गोरे लोग जो कि मालिक हैं सभी जगह अभी तो खैर ज़्यादातर देश आज़ाद हो गए हैं लेकिन आ, कुछ साल पहले तक आ, ये ज़्यादातर धरती के मालिक थे इनका सूरज कभी अस्त नहीं होता था। यूरोपियंस ने पूरे जितने भी कंटिनेंट्स हैं उन पर कब्जा किया हुआ था। तो वो कह रहा है Mister Man यानी मालिक यानी गोरे इंसान। अब ये जो मालिक लोग होते थे, गोरे लोग होते थे, वो हमें अपनी बराबर तो समझते नहीं थे, वो अपने आप को हमसे ऊंचा समझते थे और हमारे ऊपर शासन करना अपना कर्तव्य समझते थे। उसको कहते थे वो वाइट मैन्स बर्डन।
वाइट मैंस बर्डन एक फ्रेज है जो कि गोरे लोगों ने अपने लिए बनाई है, कॉइन की है कि भाई ये उनके कंधों पर ईश्वर ने बोझ रखा है कि वो हम पर शासन करें और हम असभ्य लोगों को सभ्य बनाएँ। इसीलिए तो वो यूरोप से सारे कंटिनेंट्स में आए और हम लोगों को गुलाम बनाया, हमारे ऊपर शासन किया और कहते हैं कि उन्होंने हमें सभ्य बनाया। तो कहते हैं बेचारे कि हाँ भाई हमें तो ईश्वर ने हमारे कंधों पर ये बोझ रख दिया है कि तुम सब काले लोगों को हम सभ्य बनाएँ, तुम सब असभ्य हो। ये उनका कहना होता था। तो अब ये व्यक्ति कहता है कि अगर कभी ऐसा हो कि तुम्हें इस बात का एहसास हो कि हम भी वैसे ही इंसान हैं जैसे तुम हो, तो देखिए क्या कहता है वो आदमी, इफ़ यदि, पर चांस माने बाई चांस, संयोगवश, इत्तेफाक से, अगर इत्तेफाक से यू डू फाइंड तुम कभी पालो, the essence of life, essence होता है सार, निचोड़, और द लाइफ जीवन, द लाइफ फोर्स यानी जीवन की जो शक्ति है, जो जीवनी शक्ति है इन लैंड जमीन पर। तो कभी अगर ऐसा हो कि तुम उसका सार पालो, उसका निचोड़ पालो, यानी उसका इसेंस है क्या, वास्तविकता क्या है जीवन की, वो तुम कभी समझ जाओ। All giving expression to self, all सारी चीज़ें, गिविंग एक्सप्रेशन वो अभिव्यक्ति दे रही हैं, वो दिखा रही हैं, वो मैनिफेस्ट कर रही हैं, दे आर ऑल मैनिफेस्टेशंस. तो गिविंग, ऑल गिविंग एक्सप्रेशन, वो सभी अभिव्यक्ति दे रही हैं, टू सेल्फ मीन्स आत्म को, आत्मा को, सोल को, to life force, to soul force यानी आत्मा की शक्ति को। देन जब तुम्हें ये पता चल जाएगा तब यू विल अंडरस्टैंड, तुम समझ जाओगे। द गॉड सोल, कि जो ईश्वर की आत्मा है, अभी गॉड पार्टिकल खोजा गया है ना, हिग्स बोसोन उसको नाम दिया गया है कि भाई जो ईश्वर है वो कण कण में समाया हुआ है। भारतीय संस्कृति तो हजारों सालों से ये कहती आई है कि कण कण में ईश्वर समाया गया है, लेकिन अब तो वैज्ञानिकों ने भी खोज लिया है गॉड पार्टिकल, और वो भी मानते हैं कि एक गॉड पार्टिकल है जो इस पूरी ब्रह्मांड में समाया हुआ है, और उस गॉड पार्टिकल को क्या नाम दिया है वैज्ञानिकों ने, हिग्स बोसोन। तो the God soul in all things around, तब तुम जान जाओगे कि गॉड सोल, ईश्वर की आत्मा, इन ऑल थिंग्स सभी चीज़ों में, अराउंड चारों ओर, जो हमारे चारों ओर चीज़ें हैं उनमें ईश्वर की आत्मा समाई हुई है। इसको क्या कहा जाता है, इसके लिए एक शब्द और प्रयोग होता है जिसको कहते हैं पैंथीज्म।
है ना? पी ए एन पेन और theism T H E I S M pantheism का मतलब क्या होता है कि ईश्वर पूरे ब्रह्मांड में समाया हुआ है तो उसको पेंथीज्म कहते हैं। The God soul in all things around the essence of life ये जीवन का सार है, ये जीवन का निचोड़ है। This is the reality of life then you live तब तुम जियोगे। Then indeed वास्तव में उसी वक्त तुम जियोगे, वास्तविकता में तुम उसी वक्त जियोगे। Mister Man you do live तुम तभी जीवित होगे सच्चे अर्थों में। In real sense you will live at that moment when you realise that there is one soul in all the things of this world, in all the human beings of this world. जब तुम ऐसा महसूस करोगे तभी तुम ज़िंदा रहोगे। जब तुम ये महसूस करोगे कि हम लोग जो तुम्हारे, तुम जिनको तुमने गुलाम बना रखा है, वो भी तुम्हारे जैसे ही इंसान हैं, तब तुम वास्तव में जियोगे। बहुत खूबसूरत कविता थी और ये आ, कविता यहाँ समाप्त होती है। ये मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर है पुराना, तो इसमें देखिए Mister Man पर जो क्वेश्चन आया है, what does the poet Kevin Gilbert want to convey, यानी जो पोइट है क्या कहना चाहता है, कन्वे मीन्स संदेश देना या कहना, through his poem Mister Man, अपनी कविता Mister Man के माध्यम से। और ये एक दूसरा क्वेश्चन पेपर है जो पिछले वर्षों में आए हैं, उसमें ये सेकंड वाला क्वेश्चन देखिए, give in your own words, यानी अपने खुद के शब्दों में दीजिए the theme of the poem, जो विषय वस्तु है कविता की Mister Man by Kevin Gilbert. तो इसकी थीम पूछी गई है इस क्वेश्चन में। तो चाहे वो थीम पूछी जाए या फिर जो पिछला क्वेश्चन था कि भाई क्या कहना चाहता है, एक ही बात है ना कि जो विषय वस्तु है जो वही तो वो कहना चाहता है, पोइट क्या कहना चाहता है। तो अभी देखिए कि तीन क्वेश्चन और इसमें दिए गए हैं, इनको भी देख लेते हैं और आंसर लगभग वही रहेगा चाहे किसी भी तरीके से पूछा जाए, क्योंकि इस पोएम में एक एबोरिजिन यानी कि जो मूल निवासी है वो एक गोरे आदमी को संबोधित कर रहा है और उससे कह रहा है कि भाई इस जमीन से, इस धरती से तुम्हारा नाता क्या है, तुम्हारी ये मातृभूमि नहीं है, यहाँ जो तुम रह रहे हो तुम केवल यहाँ पर शासन कर रहे हो, इस धरती को प्यार तुम नहीं करते हो, क्योंकि धरती ये जहाँ हम पैदा होते हैं वो हमारी मातृभूमि होती है, वो हमारी माँ होती है और उसमें हम रिफ्लेक्ट होते हैं। तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जाए आंसर आपका लगभग वही रहेगा। अब देखिए इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। Who is Mister Man in the poem? तो इस कविता में Mister Man कौन है? मैंने आपको बताया था कि Mister Man इस यहाँ पर एक गोरा आदमी है। Mister Man is the in the poem is a white man. तो Mister Man इस कविता में एक गोरा आदमी है। His name is जज फर्नेल, उसका नाम है जज Fernell. The poem is address to him. ये जो कविता है उसको संबोधित है, हालाँकि ये नाम, अ, कविता में तो नहीं दिया गया। He was scolded, उसको डांटा गया है बाय अ ट्राइबल, एक आदिवासी के द्वारा, यानी जो मूल निवासी है ऑस्ट्रेलिया का उसके द्वारा, फॉर his inability, अपनी अक्षमता के लिए, टू कंप्रीहेंड, समझने की, his affinity, उसकी समानता विद his land, उसकी धरती से। सेकंड क्वेश्चन है, why does the poet criticise Mister Man? यानी जो कवि है वो Mister Man को क्रिटिसाइज क्यों करता है, उसकी आलोचना क्यों करता है? The poet criticises Mister Man, तो कवि Mister Man की आलोचना करता है because he is a white alien, क्योंकि वो एक गोरा एलियन है यानी विदेशी है, and he does not have any affinity, और उसकी कोई भी समानता नहीं है with the natives of Australia, Australia के मूल निवासियों से। थर्ड क्वेश्चन है, what does the poet expect of Mister Man, यानी कवि क्या उम्मीद करता है Mister Man से। The poet expects that Mister Man must identify the, तो कवि ये उम्मीद करता है कि जो Mister Man है वो आइडेंटिफाई करे अपने आप को, मतलब कि समान समझे, identify himself with the Australian land, यानी जो, अ, ऑस्ट्रेलिया की धरती है, एंड नेचर, और जो प्रकृति है, एंड वर्शिप द नेशन, और इस राष्ट्र की पूजा करे एज अ गॉड, एक ईश्वर की तरह। मतलब कि, अ, अभी जैसे आपने पोइम पढ़ी तो वो ये कहना चाहता है कि जब तुम समझ लोगे कि, अ, धरती के कण कण में ईश्वर समाया हुआ है और सभी लोग समान हैं, तब तुम जियोगे। यानी वो चाहता है कि जो गोरा व्यक्ति है वो, अ, यहाँ के मूल निवासियों को अपनी बराबर समझे, अपने आप को उनसे सुपीरियर ना समझे, यहाँ के मूल निवासियों को अपने से इंफीरियर ना समझे। तो, अ, ये वो कहना चाहता है। अभी ये जो क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, इसका, अ, यहाँ पर थोड़ा बेहतर उत्तर है, ये दूसरी किताब है। अ, इसमें है what does the poet, uh, Kevin Gilbert want to convey, यानी जो कवि है वो क्या संदेश देना चाहता है through his poem Mister Man, Mister Man के माध्यम से। Kevin Gilbert's poem the Mister Man is a satiric and revolutionary poem. तो Kevin Gilbert की जो कविता है Mister Man, वो एक सटायरिक मतलब व्यंगात्मक एंड रिवॉल्यूशनरी माने क्रांतिकारी कविता है। It raises a voice, ये उठाती है एक आवाज ऑफ रिवोल्ट, क्रांति की, अगेंस्ट खिलाफ, इनजस्टिस अन्याय के, विद the original residents, जो कि मूल निवासी, ओरिजिनल माने मूल, रेजिडेंट्स निवासी ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी हैं उनके साथ जो अन्याय हो रहा था। और आपको मालूम ही है कि अंग्रेज़ों के राज में हर जगह के मूल निवासियों के साथ अन्याय हुआ। हमारे यहाँ भी कितना अन्याय हुआ, कितने सारे लोग तो हमारे यहाँ भूख से मारे गए, इतनी इतनी सारी फेमाइंस आती थी अंग्रेज़ों के ज़माने में। अब देखिए कि वही धरती है और लोग इतने सारे हो गए, डेढ़ सौ करोड़ हो गए, और आज़ादी के समय हम लोग तीस करोड़ थे और तीस करोड़ लोगों का पेट नहीं भर पाता था इसी धरती से। और आज ये ही धरती डेढ़ सौ करोड़ लोगों का पेट भर रही है और एक्सपोर्ट भी हो जाता है हमारे यहाँ से अनाज। तो सोचिए कितना अन्याय इन लोगों ने किया था हमारे साथ। इतनी उन्नीस सौ तैंतालीस की जो फेमाइन आई थी बंगाल की, कितने लोग उसमें भूखे बिलबिलाते हुए मर गए बेचारे, तड़पते हुए। तो ऐसे ही अन्याय ऑस्ट्रेलिया में हुआ, सभी जगह हुआ, तो उसके खिलाफ यहाँ आवाज़ उठाई गई है। ही वार्न्स, वो चेतावनी देता है द वाइट मैन, गोरे लोगों को, फ्रॉम इंग्लैंड, इंग्लैंड के, हु एक्सप्लॉइट ऑस्ट्रेलिया, जो ऑस्ट्रेलिया का शोषण करते हैं, in the name of modern progress, आधुनिक तरक्की के नाम पर। ही क्लेम्स, वो दावा करता है दैट के whites are not superior, white में एस और लगा दीजिएगा, वाइट्स यानी या फिर वाइट मैन कर दीजिएगा M E N, are not superior, वो ज़्यादा श्रेष्ठ नहीं है टू ब्लैक, काले लोगों से, एंड एक्सप्रेसेस, और अभिव्यक्त करता है his faith, अपना विश्वास, in the grace of God, ईश्वर की कृपा में। तो ये थोड़ा बेहतर आंसर है और मुझे लगता है कि आज के वीडियो में इतना काफ़ी है। ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।